पूनम आप बताओ पांच इकाई और दो इकाई को जोडने से कितना इकाई होगा? साथ इकाई होगा, कैसे होगा आप करके दिखाओ? एक दो इक चार पांच इकाई, एक दो इकाई, एक दो इकाई, एक दो इकाई, एक दो इकाई तो पूनम ने साथ इकाई कैसे हुआ इसको बताया? उसने पहले पांच इकाई निकाले फिर उसने दो इकाई निकाले और फिर सब को एक साथ बिला दिये तो साथ इकाई हो गए तो आपको समझ में आया कि पांच जोड दो साथ क्यों होता है समझ में आया और साथ में कितने इकाई होते है साथ में साथ इकाई होते हैं कमलकान ये बताईए कि आठ इकाई से दो इकाई घटाएंगे तो कितना इकाई बचेगा छे इकाई कैसे होगा बताईए करके बताईए तो आठ इकाई से दो इकाई को आपने घटा दिया तो छे इकाई हो ना ठीक है अब इसी को हम बोर्ड में भी लिख के दिखा सकते हैं दिखा सकते हैं आपको समझ में आया कि आठ से दो घटाते हैं तो छे क्यों होता है समझ भाएं ना